नमस्कार, Newstrack के Y-Factor में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्र। ecommerce के क्षेत्र में अब डिलीवरी में लगने वाले समय को लेकर लड़ाई तेज हो गई है। यह लड़ाई सिर्फ भारत में नहीं, दुनिया भर में इतनी तेज हो चुकी है कि अब सारी की सारी कंपनियां इस बात पर आमादा हैं कि कितने कम समय में वो सामान उपभोक्ताओं को डिलीवर करा सकती हैं। इसी रेस में आगे बढ़ने के ख्याल से online delivery store Grofers ने रीब्रांडिंग करके अपना नाम Blinkit रखा है। Blinkit मतलब पलक झपकते ही हाजिर हो जाना। नए नाम का मतलब है कि अब डिलीवरी पलक झपकते होगी। Grofers के सीईओ और सह संस्थापक अलविंदर ढींडसा ने कहा कि अब कंपनी ने अपने संसाधनों को क्विक कॉमर्स की तरफ मोड़ दिया है। ढींडसा ने एक ब्लॉग में लिखा कि अब हम नई कंपनी के रूप में आगे बढ़ रहे हैं। हमारा नया मिशन स्टेटमेंट होगा तत्काल कॉमर्स। ढींडसा ने कहा कि क्यू कॉमर्स या क्विक कॉमर्स ही भविष्य की चीज़ है, जहां हर चीज़ ग्राहक को तत्काल उपलब्ध होगी, इंतजार जैसी कोई चीज़ रहेगी ही नहीं। अलविंदर ने कहा कि कंपनी ने 10 मिनट में डिलीवरी पहुंचाना शुरू कर दिया है। इसका मतलब यह है कि जिन शहरों में Grofers है वहां हर मोहल्ले में डिलीवरी पहुंचाने का मजबूत नेटवर्क बना हुआ है। क्विक डिलीवरी में Grofers देश के 12 शहरों में 10 लाख ऑर्डर प्रोसेस भी कर चुका है। डिलीवरी के लिए अब ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक वाहनों को लगाया जा रहा है। इसकी वजह से 2 किलोमीटर के भीतर डिलीवरी करना बहुत आसान हो गया है। इलेक्ट्रिक वाहन कंपनी को कार्बन न्यूट्रल बना रहे हैं। अलविंदर के अनुसार कंपनी डार्क स्टोर टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है, जिसमें जब भी कोई ऑर्डर आता है उसे तत्काल पैक करके डिलीवरी के लिए भेज दिया जाता है। डार्क स्टोर में लोकल दुकानदारों के साथ पार्टनरशिप की जाती है ताकि वो भी ecommerce की क्रांति का हिस्सा बन सकें। मौजूदा समय में Blinkit के 211 डार्क स्टोर हैं। हर 8 घंटे पर एक स्टोर इसमें जुड़ता जा रहा है। इस सघन नेटवर्क का मतलब है कि कंपनी से जुड़े 5 करोड़ ग्राहकों से 10 मिनट की दूरी पर कंपनी के नेटवर्क का एक स्टोर बना हुआ है। ज़्यादा स्टोर होने का मतलब तेज़ डिलीवरी और डिलीवरी करने वालों के लिए कम यात्रा और कम दूरी तय करना है। online delivery platform में Grofers का मुकाबला बिग बास्केट से है। Grofers में zomato ने भी निवेश कर रखा है। ecommerce के क्षेत्र में बहुत कम समय में डिलीवरी करने के इस रेस में zomato 500 मिलियन डॉलर का निवेश करने जा रहा है। इस लिहाज से देखें तो गिग इकॉनमी में एक नया अध्याय जुड़ने वाला है। तमाम लोग इस नेटवर्क से जुड़ करके फ़ायदा उठा सकते हैं। तेज़ी से कम से कम समय में डिलीवरी करने का जो द्वंद्व ecommerce के क्षेत्र में शुरू हुआ है वह कहाँ तक जाता है यह कह पाना अभी मुश्किल है। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।